हेलो एवरीवन, मुझे पता है कि आप लोग बेसब्री से इंतजार कर रहे थे आज की इस वीडियो का, क्योंकि मैंने आपको बताया था कि आज का वीडियो कुछ स्पेशल होने वाला है। तो जी बिल्कुल, आज का वीडियो कुछ स्पेशल है और इस वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सबसे पहले मैं आपको बता दूं कि इस वीडियो में क्या स्पेशल है। तो मैंने आपको सबसे पहला टॉपिक दिया था जो कि होमवर्क सीरीज़ में, तो यहाँ पे आपको जो भी होमवर्क में चीज़ें दी गई थी, जो भी टॉपिक्स दी गई थी, उसका यहाँ पे क्वेश्चंस दिए गए, यानी कि आपका यहाँ पे टेस्ट होगा। ठीक है, होमवर्क का टेस्ट यहाँ पे दिया जाएगा। तो चलिए शुरू करते हैं। और इसमें देखिए फ्रेंड्स 60 क्वेश्चंस दिए गए और मैं आपको बता दूं कि यहाँ पे करीब 35 एमसीक्यू जो होंगे वो आपका टॉपिक से होगा और बाकी के जो क्वेश्चंस होंगे, बाकी के जो 15 क्वेश्चंस होंगे वो Lucent Objective से ही है और साथ में 10 क्वेश्चंस आपका करंट अफेयर्स का है। टोटल मिलाकर के आपका 60 एमसीक्यू यहाँ पे कवर किया जा रहा है। अगर आप लोग कहेंगे तो इस 35 क्वेश्चंस को हम बढ़ा करके जो कि टॉपिक से ही कर देंगे, इस 15 क्वेश्चंस को हटा देंगे। जैसा आप लोग कहेंगे उस तरह नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। ठीक है, तो चलिए शुरू करते हैं, वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। सबसे पहले बात करते हैं कि कल के क्यूज में जो मैंने क्वेश्चंस पूछा था उसका राइट आंसर क्या है। क्वेश्चंस ये था कि आलू किस कुल से संबंधित इकाई है। तो ध्यान दीजिएगा, आलू जो होता है, आलू, बैंगन, टमाटर, ये सभी के सभी सोलेनेसी कुल के संबंधित होते हैं, सोलेनेसी से संबंधित होगा। राइट आंसर ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे। देखिए आज का चैलेंज थोड़ा सा टफ होने वाला है, तो वीडियो को अच्छे से क्वेश्चंस को अटेम्प्ट कीजिएगा। जनरल कैटेगरीज 55 मार्क्स, बीसी के लिए 53 मार्क्स, एससी कैटेगरीज 47, एसटी के लिए 49 और ईडब्ल्यूएस कैटेगरीज 51 मार्क्स रखा जाता है। वीडियो अच्छी लगे, क्वेश्चंस अच्छे लगे तो वीडियो को लाइक ज़रूर कर दीजिएगा, साथ ही साथ अपने दोस्तों के साथ अधिक से अधिक ज़रूर शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल को ऑल पे ज़रूर सेट रखें। हाँ, तो वीडियो को ध्यान से देखिएगा, सारे क्वेश्चंस को अच्छे से अटेम्प्ट कीजिएगा, ठीक है ना। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन ये कि भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा किसे कहा जाता है? वुड के घोषणा पत्र अठारह सौ चौवन, यानी कि वुड डिस्पैच जो आपने पढ़ा होगा अठारह सौ चौवन लॉर्ड डलहौजी के समय में ये हुआ था, उसी को भारतीय शिक्षा का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। सेकेंड क्वेश्चन ये कि महाराष्ट्र का सुकरात किसे कहा जाता है? महाराष्ट्र के सुकरात के रूप में किसे जाना जाता है? तो महादेव गोविंद रानाडे, ऑप्शन हम यहाँ पे डी को टिक करेंगे, ठीक है। और साथ साथ मैं आपको बता दूं कि इनसे जुड़ी सबसे महत्वपूर्ण जो घटना है आप याद रखेंगे, डक्कन एजुकेशन सोसाइटी के संस्थापक सदस्यों में से ये एक थे, महादेव गोविंद रानाडे। थर्ड क्वेश्चन ये कि 20 सितंबर 1932, ठीक है, को यरवदा जेल में महात्मा गांधी ने आमरण अनशन जो है किसके विरोध में किया था? आमरण अनशन जो किया था किसके विरोध में किया था? तो ये किया गया था किसके विरोध में? रैमजे मैकडोनाल्ड के सांप्रदायिक पंचाट, ठीक है, सांप्रदायिक पंचाट के विरोध में किया गया था। ऑप्शन हम यहाँ पे सी को टिक करेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित में से कौन से ग्रहों के चारों ओर घूमने वाले उपग्रह नहीं है? अब आपका टॉपिक से क्वेश्चन यहाँ पे देखने को मिलेगा, यानी कि सारा क्वेश्चन मिक्स किया गया, ठीक है ना। जो भी मैंने कल टॉपिक दिया था उसी टॉपिक से सारे क्वेश्चंस यहाँ पे देखने को मिलेंगे, करीब 35 क्वेश्चंस आपको इसी से देखने को मिलेगा। तो देखिए आपको बताना ये है कि कौन से ग्रह हैं, कौन से दो ग्रह हैं जिनके चारों तरफ कोई उनका उपग्रह नहीं है। तो हमारे सौरमंडल में दो ऐसे ग्रह हैं जैसे कह सकते हैं बुध और शुक्र, जिनका कोई भी अपना उपग्रह नहीं है। जिस तरह से पृथ्वी का अपना उपग्रह है चंद्रमा, उसी तरह से इन दो ग्रहों का कोई भी उपग्रह नहीं है, ठीक है। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन बी को टिक करेंगे।
देखिए मैं आपको बता दूं कि क्वेश्चंस को मैं थोड़ा सा मॉडिफाई भी कर दिया हूं, यानी कि क्वेश्चंस को तोड़ मरोड़ करके आपके साथ रखूंगा ताकि आपको अच्छे से नॉलेज हो जाए। आपने डेफिनेटली पढ़ा है, सौरमंडल को आपने पढ़ रखा होगा, तो अगर जितने भी चीज़ें आपने पढ़ा होगा सब चीज़ को यहाँ पे आप कॉन्सेप्ट को लगाइए, देखते हैं कितना आप स्कोर कर पाते हैं। जो भी चीज़ें पढ़े आपने यहाँ पे यूज़ कीजिए। देखिए क्या कह रहा है क्वेश्चन कि शुक्र ग्रह के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। शुक्र ग्रह के संबंध में निम्न कथनों पर विचार कीजिए। तो फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट देकर बताना है कि उपयुक्त में से कौन सा कथन जो है सही है। तो चलिए लगाइए और बताइए कि क्या होगा सही आंसर। तो पृथ्वी की बहन, देखिए फर्स्ट पॉइंट क्या करें, पृथ्वी की बहन शुक्र ग्रह सूर्य से दूसरा ग्रह, क्या ये सही है? बिल्कुल सही है, इसमें कोई दिक्कत नहीं कि पृथ्वी की जो बहन यानी कि शुक्र जो ग्रह है वो सूर्य से दूसरा है, क्योंकि पहला क्या है, सूर्य के बाद बुध आता, बुध के बाद शुक्र आता, शुक्र के बाद पृथ्वी और उसके बाद मंगल, इस तरह से सीक्वेंस है। तो पहला पॉइंट सही है। सेकंड पॉइंट की बात करें तो सौरमंडल का छठा सबसे ग्रह यानी कि शुक्र जो है वो सौरमंडल का छठा सबसे ग्रह है, सबसे बड़ा ग्रह की बात की जा रही है, सबसे बड़ा छठा ग्रह, ठीक है। पांचवा जो होता है हमारा पृथ्वी और छठा शुक्र है, ठीक है। और थर्ड पॉइंट की बात करें तो ये आकार में करीब पृथ्वी जितना ही बड़ा, तो ये बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। यहाँ के तीनों के तीनों पॉइंट सही दिया गया था, इसलिए हम ऑप्शन यहाँ पे डी को टिक करेंगे। साथ ही साथ मैं आपको बता दूं कि सबसे गर्म ग्रह के रूप में भी जाना जाता है शुक्र को, सबसे चमकीला ग्रह के रूप में भी जाना जाता है, और साथ ही साथ सांझ का तारा, भोर का तारा के रूप में भी इसी को जाना जाता है। तो ये सभी चीज़ें आपको याद रखनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा ये कह रहा है कि सौरमंडल का सबसे गर्म ग्रह कौन सा है। तो जस्ट हम लोगों ने ऊपर में इस क्वेश्चन के बारे में डिस्कस कर चुका हूँ। सही आंसर क्या होगा, ऑप्शन हम सी को टिक करेंगे, शुक्र ग्रह। और जिन लोगों ने भी बुध को टिक किया है तो मैं आपको बता दूं कि आप गलत हैं। क्यों? क्योंकि कई लोग ये सोचते हैं कि सूर्य के जस्ट ये हमारा सटा हुआ जो ग्रह है, सूर्य के सबसे नज़दीक का जो ग्रह है वो बुध है और इस वजह से ये काफ़ी गर्म होगा। जी ऐसा नहीं है, क्योंकि शुक्र के चारों तरफ जो शुक्र का वायुमंडल है उसमें कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा काफ़ी ज़्यादा है और इस वजह से सबसे गर्म ग्रह जो होता है वो हॉटेस्ट प्लैनेट के रूप में हमारा जाना जाता है शुक्र ग्रह, ठीक है। ऑप्शन सी को टिक करेंगे। अगला क्वेश्चन क्या है कि आकार की नज़र में सौरमंडल में पृथ्वी का कौन सा स्थान है, आकार की दृष्टि से, ठीक है ना। तो ये क्वेश्चन भी हम लोगों ने ऊपर में देखा ही था, आकार की दृष्टि से पांचवा है, ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। जिस तरह से हम कह सकते हैं कि आकार में सबसे बड़ा पृथ्वी, सेकंड शनि, थर्ड अरुण, चौथा वरुण हो जाता है और उसी तरह से पांचवा हमारा पृथ्वी होगा। और दूरी के क्रम में अगर हम पृथ्वी को देखें तो बताइए कि कौन सा होगा, जल्दी से कमेंट करके बताइए कि दूरी के क्रम में, सूर्य से दूरी के क्रम में कौन सा होगा, जल्दी से कमेंट कर दीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि पृथ्वी स्थित है, जो पृथ्वी है एक वो स्थित है किन दो ग्रहों के मध्य। ये सभी चीज़ें हम लोगों ने ऊपर के क्वेश्चंस में ही डिस्कस कर चुका हूँ। तो देखिए पृथ्वी जो स्थित है, हम कह सकते हैं कि पृथ्वी अगर हमारा ये हमारा अर्थ है तो अर्थ के जस्ट इधर हमारा क्या है, आ, कह सकते हैं कि वेनस है यानी कि शुक्र है, और इसके जस्ट बाद मार्स यानी कि मंगल। तो शुक्र और मंगल के मध्य स्थित है, ऑप्शन हम ए को टिक करेंगे। काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, याद रखिएगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए क्या है कि किस दिन पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है। तो बताइए कि पृथ्वी सूर्य के सबसे निकट होती है, इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा।
तो इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा हो जाता है, हम यहाँ पे कह सकते हैं कि सबसे निकट जो होता है वो हमारा तीन जनवरी को होता है। तीन जनवरी यानी कि हम कह सकते हैं कि तीन जनवरी को उपसौर की स्थिति होती है और इस दिन सबसे निकट होता है, ठीक है। और सबसे अधिक कब होता है? चार जुलाई को, हम जिसको अपसौर के नाम से जानते हैं। तो राइट आंसर यहाँ पे ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि दिन व रात होने का कारण क्या है? दिन व रात होने का कारण क्या है? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? दिन व रात होने का कारण होता है क्या? पृथ्वी अपने अक्ष पर घूर्णन करती है, इस वजह से दिन व रात होता है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है कि इक्विनॉक्स, इक्विनॉक्स का तात्पर्य क्या है? आई होप कि आपने टॉपिक्स को पढ़ रखा होगा, जो भी मैंने कल टॉपिक्स दिया था, तो कोई दिक्कत आपको नहीं होने वाली है। सारे क्वेश्चंस को सही से अटेम्प्ट कीजिएगा, गलती नहीं होनी चाहिए। अगर आपने गलती कर रहे हैं तो इसका मतलब ये कि आपने पढ़ा नहीं है, ठीक है। तो इक्विनॉक्स का तात्पर्य ये है कि हम कह सकते हैं कि जब दिन व रात दोनों समान अवधि के होते हैं उसको हम लोग इक्विनॉक्स कहते हैं। ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और आपको पता है कि इक्विनॉक्स की स्थिति दो वर्ष में दो बार ही होती है, वर्ष में दो बार होता है, और वो कब कब होता है? इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर को ये स्थिति होती है, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? ये सारे क्वेश्चंस बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, कई बार एग्जाम्स में रिपीट भी हुए हैं, तो अच्छे से क्वेश्चंस को पढ़िए, हो सके तो नोट डाउन भी कर लीजिएगा। तो दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन कब होता है? तो ध्यान रखेंगे, अगर हम इसको थोड़ा सा याद रखने की कोशिश करें तो मैं आपको अच्छे से तरीके से बताता हूँ। देखिए सबसे पहले बात करते हैं कि राइट आंसर क्या है। तो देखिए दक्षिणी गोलार्ध में सबसे लंबा दिन बाईस दिसंबर को होता है। हम इसको इस तरह समझते हैं, इसको आप याद रखने का तरीका मैं आपको बताता हूँ, आप आसानी से याद रख सकते हो। देखिए मैं ऊपर मानता हूँ कि नॉर्थ, ऊपर में नॉर्थ होता है, नीचे हमारा साउथ होता है, ठीक है। तो ऊपर में हमारा जनवरी भी होता है और नीचे हमारा दिसंबर भी होता है, है कि नहीं। और सबसे अगर हम बात करें कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे लंबा जो दिन होता है वो कब होता है, तो इक्कीस जून को होता है उत्तरी गोलार्ध में। ये थोड़ा सा ध्यान रखिएगा, मैं आपको अच्छे से समझा देता हूँ। देखिए याद रख सकते हैं कैसे, तो उत्तरी यानी कि अगर हम ऊपर की तरफ से देखें तो जून हमारा ऊपर में आएगा, इस तरह से जून इधर, और उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन जून को कह सकते हैं, इक्कीस जून को। और दक्षिणी गोलार्ध में अगर बात करें तो नीचे आपका आ जाएगा ये आपका बाईस दिसंबर, इस तरह से। तो आई होप कि आपको ये थोड़ा सा समझ में आ गया होगा कि मैं कहना क्या चाहता था, ठीक है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्न में से किन स्थितियों को सूर्य की किरणें विषुवत रेखा पर सीधी पड़ती है। तो जस्ट यही बात हो गई कि जो इक्विनॉक्स मैंने आपको जस्ट बताया इक्कीस मार्च और तेईस सितंबर, यही है इस क्वेश्चन का राइट आंसर, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। अगला प्रश्न बनता है कि यह किसने सर्वप्रथम प्रतिपादित किया था कि सूर्य हमारे सौरमंडल का केंद्र है और पृथ्वी इसकी परिक्रमा करती है। तो सर्वप्रथम ये बात किसके द्वारा कही गई थी? तो बात कही गई थी कॉपरनिकस के द्वारा, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन ये है कि पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य वास्तविक दूरी किसके दौरान होती है?
पृथ्वी तथा सूर्य के मध्य सर्वाधिक जो दूरी होती है, बताइए कि सर्वाधिक जो दूरी होती है कब होती है? तो सर्वाधिक दूरी 4 जुलाई को अपसौर की स्थिति के समय होता है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की निम्नलिखित में से किनके बीच की औसत दूरी को खगोलीय एकक कह, कहा जाता है? खगोलीय एकक कहा जाता है या फिर कह सकते हैं खगोलीय दूरी कह सकते हैं। तो ये होता है पृथ्वी और सूर्य के बीच की जो दूरी होती है उसको हम लोग कहते हैं खगोलीय एकक। नेक्स्ट पॉइंट की पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहा जाता है? पृथ्वी को उसके काल्पनिक अक्ष पर घूमने को क्या कहते हैं? इसको हम लोग कहते हैं घूर्णन। ठीक है, ऑप्शन सी करेक्ट होगा, घूर्णन कहते हैं। अगला क्वेश्चन क्या बनता है, देखिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। फर्स्ट सेकंड थर्ड पॉइंट दिए गए और बताइए कि उपरोक्त में से कौन सा कथन सही है। देखते हैं आपने कितना अच्छे से सब टॉपिक को पढ़ा होगा। मैंने दिया था कल का टॉपिक क्या था हमारा, मोहम्मद गजनवी और गौरी था, तो उसी से मैंने यहाँ पे क्वेश्चंस बनाया। तो चलिए हम यहाँ पे देखते हैं। पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि महमूद गजनवी अपने पिता के काल में खुरासान का शासक था, जो कि बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। भारत में आक्रमण का उसका वास्तविक जो उद्देश्य था धन की प्राप्ति था, जो कि ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। और आपको पता है कि उसने भारत पर करीब सत्रह बार आक्रमण किया था। ठीक है, बहुत इंपॉर्टेंट पॉइंट्स है। सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला प्रथम शासक महमूद गौरी था, क्या ये सही है? जी नहीं, ये पॉइंट्स गलत है, क्योंकि सुल्तान की उपाधि धारण करने वाला महमूद गजनवी था पहला शासक। ठीक है, तो हमारा फर्स्ट और सेकंड सही होता है, इसलिए हम ऑप्शन बी को टिक करेंगे। देखिए अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को अधिक से अधिक लाइक कीजिए और इस वीडियो को लाइक का टारगेट मैं रखता हूँ 700 लाइक्स का। ठीक है, 700 लाइक्स आपको किसी तरह से कंप्लीट कर देना है और मुझे यकीन है कि आप लोग कर ही दोगे, क्योंकि ज़्यादा लाइक्स नहीं मांगे और आप ही लोग क्या यार, आप लोग लाइक कर सकते हो, क्वेश्चंस तो हम बना ही सकते हैं, बस आप लोग लाइक कर दिया करो, हमें अच्छा लगता है। अगला क्वेश्चन क्या है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? अच्छे से पढ़िए और बताइए कि कौन सा कथन यहाँ पे असत्य है। चलिए हम एक एक करके देख लेते हैं, तो चाहो तो आप वीडियो को रोककर भी टिक कर सकते हैं अच्छे से। देखिए फर्स्ट पॉइंट ये कह रहा है कि शहाबुद्दीन महमूद गौरी का भारत पर पहला आक्रमण 1175 में मुल्तान के विरुद्ध हुआ। ये पॉइंट बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पॉइंट ये कि महमूद गौरी का भारत पर दूसरा आक्रमण जो था 1178 में हुआ था, ये पॉइंट भी बिल्कुल सही है। तराइन का द्वितीय युद्ध, जिसमें तराइन का द्वितीय युद्ध कब हुआ था? ग्यारह सौ बानवे में। ठीक है, ग्यारह सौ बानवे में, जिसमें कह रहा है कि गौरी पृथ्वीराज चौहान से पूरी तरह से पराजित हुआ, जो कि ये पॉइंट्स गलत है क्योंकि जस्ट इसका अपोजिट हुआ था। तराइन का प्रथम युद्ध ग्यारह सौ इक्यानवे में क्या हुआ था कि गौरी जो था वो बुरी तरह से पराजित हुआ था, लेकिन द्वितीय युद्ध में गौरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था। तो यहाँ पे हम कह सकते हैं कि सेकेंड पॉइंट, थर्ड पॉइंट जो कि गलत है, इसलिए हम ऑप्शन सी को टिक करेंगे। ठीक है, चलिए आई होप कि आपको ये समझ में आ गई होगी। अगला क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन ये कह रहा है कि किस अधिनियम द्वारा नियंत्रक बोर्ड के सदस्य तथा कर्मचारियों के वेतनादि को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई थी?
तो इस क्वेश्चन का राइट आंसर क्या होगा बताइए। तो देखिए इस क्वेश्चन का सही आंसर हमारा हो जाता है सत्रह सौ तिरानवे का चार्टर एक्ट। ठीक है, सत्रह सौ तिरानवे के चार्टर एक्ट के द्वारा नियंत्रण बोर्ड के सदस्यों तथा कर्मचारियों के वेतन आदि को भारतीय राजस्व से देने की व्यवस्था की गई थी। ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन सही है? मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम के संबंध में कौन सा कथन सही है? तो चलिए हम एक एक करके देखते हैं। मिंटो मार्ले सुधार अधिनियम की अगर हम बात करें तो ये 1909 से संबंधित है, ध्यान रखेंगे 1909 से संबंधित है। और पहला पॉइंट क्या है कि मुस्लिम समुदाय के लिए पृथक प्रतिनिधित्व का उपबंध किया गया, जो कि बिल्कुल सही है। प्रांतीय विधान परिषदों की संख्या में वृद्धि की गई, बिल्कुल सही है। और सत्येंद्र प्रसाद सिन्हा वायसराय की कार्यपालिका परिषद के प्रथम भारतीय सदस्य बने थे। तो यहाँ पे तीनों के तीनों पॉइंट्स बिल्कुल सही है, इसलिए ऑप्शन डी को टिक करेंगे, उपयुक्त सभी कथन सही है। तो मुझे उम्मीद है कि आप लोगों ने ये सभी चीज़ें पढ़ा होगा तो आपको कोई दिक्कत नहीं हो रही होगी, और जो लोग नहीं पढ़े हो तो हो सकता है उनको थोड़ा सा क्वेश्चन टफ लगे। ठीक है, तो इसीलिए मैं बोलता हूँ जो टॉपिक्स मैं आपको दिया हूँ आज टॉपिक्स को पढ़ लीजिए, कल के वीडियो में देखिए कितना अच्छा लगेगा। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था। अखिल भारतीय महासंघ स्थापित करने का प्रावधान शामिल किया गया था किस अधिनियम के तहत? तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? भारत सरकार अधिनियम 1935 में, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि कोशिका व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो कल का टॉपिक्स क्या था? कोशिका विज्ञान। तो कोशिका विज्ञान से क्वेश्चन है कि कोशिकीय व आणविक जीव विज्ञान केंद्र कहाँ स्थित है? तो ये आपका स्थित है, हम कह सकते हैं हैदराबाद। ठीक है, हैदराबाद यहाँ पे राइट आंसर होगा, ऑप्शन डी सही है। देखिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है कि कोशिका के संबंध में निम्नलिखित कथनों में से कौन सा कथन सही है? यानी कोशिका के संबंध में आपको बात करना है, तो इसको मैं थोड़ा सा ऊपर कर लेता हूँ। चलिए अब अच्छे से पढ़िए और बताइए कि क्या यहाँ पे सही होना चाहिए। तो चलिए हम यहाँ पे एक एक करके देखते हैं। देखिए पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि यह जीवन की सबसे छोटी कार्यात्मक एवं रचनात्मक इकाई है, जो कि बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। सेकंड पॉइंट है कि कोशिका शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग ब्रिटिश वैज्ञानिक रॉबर्ट हुक ने, जो कि यहाँ पे देखिए थोड़ा सा मिस्टेक है, सोलह सौ पैंसठ में किया था। लेकिन मैं आपको बता दूं कि ये पॉइंट गलत है, क्योंकि कोशिका शब्द का प्रयोग रॉबर्ट हुक ने किया तो था, सोलह सौ पैंसठ ही में किया था, कोई दिक्कत नहीं। लेकिन, लेकिन ध्यान दीजिएगा कि वो ब्रिटिश नहीं, वो अमेरिकी वैज्ञानिक थे, इस वजह से यहाँ पे ये पॉइंट गलत हो जाता है। और थर्ड पॉइंट क्या कह रहा है कि कोशिका सिद्धांत का प्रतिपादन 1838 से उनचालीस में दिया गया था। कहीं कहीं आपको अगर ये मिल जाए तो कोई दिक्कत नहीं, लेकिन मैं आपको बता दूं कि अठारह सौ अड़तीस उनचालीस होना चाहिए। ठीक है, अठारह सौ अड़तीस उनचालीस में होना चाहिए था स्लाइडन और स्वान। तो ये पॉइंट भी हमारा गलत हो जाता है। तो यहाँ पे हम कहेंगे कि केवल और केवल ऑप्शन एक सही है, केवल और केवल ए, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि किसकी उपस्थिति के कारण किसी पादप कोशिका और पशु कोशिका में अंतर पाया जाता है? किसकी उपस्थिति के कारण?
तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, कोशिका भित्ति। ठीक है, कोशिका भित्ति के कारण किसी पादप और पशु कोशिका में जो कि अंतर पाया जाता है। यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि कोशिका भित्ति केवल पादप कोशिका में पाया जाता है और यह सेलुलोज का बना होता है। पूछा भी जाता है कि कवक को, सॉरी, जो पादप की कोशिका भित्ति होती है किसकी बनी होती है? सेलुलोज की बनी होती है, याद रखेंगे। और यह कोशिका को निश्चित आकार एवं आकृति बनाए रखने में सहायता प्रदान करती है। चलिए अगला क्वेश्चन क्या बनता है कि निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? तो बताइए निम्नलिखित में से कौन सा कथन असत्य है? पहला पॉइंट क्या कह रहा है कि राइ-, राइबोसोम अम्ल व प्रोटीन की बनी होती है, बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं। यह प्रोटीन संश्लेषण के लिए उपयुक्त स्थान प्रदान करती है, ये भी बिल्कुल सही है कि प्रोटीन संश्लेषण जो होता है वो राइबोसोम में ही होता है। और थर्ड पॉइंट है कि सर्वप्रथम रॉबिन्स एवं ब्राउन ने उन्नीस सौ तिरपन में पादप कोशिका में राइबोसोम को देखा था, ये पॉइंट भी सही है। तो यहाँ पे तीनों के तीनों सही है, इसलिए हम कह सकते हैं कि असत्य कौन सा हुआ, इनमें से कोई नहीं, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। चलिए अगला क्वेश्चन देखिए, माइटोकॉन्ड्रिया किसमें अनुपस्थित होता है? माइटोकॉन्ड्रिया जो है किसमें अनुपस्थित होता है? और एक चीज ध्यान रखिएगा, माइटोकॉन्ड्रिया को हम लोग सूत्रकणिका भी कहते हैं, ठीक है ना, सूत्रकणिका। और ये किसमें अनुपस्थित होता है? तो जीवाणु में कोई भी सूत्रकणिका नहीं होता। और डायरेक्ट क्वेश्चंस भी पूछा जाता है कि बताइए कि जीवाणुओं में सूत्रकणिकाओं की संख्या कितनी होती है, तो शून्य होता है, एक भी नहीं होता है। माइटोकॉन्ड्रिया से संबंधित जो क्वेश्चंस बन सकते हैं यहाँ पे पढ़ लीजिए कि माइटोकॉन्ड्रिया की खोज अल्टमैन ने अठारह सौ छियासी में किया था, जबकि इसका नाम जो करण किया गया था वो बेंडा नामक वैज्ञानिक ने किया था। और यह कोशिका का श्वसन स्थल होता है और इसे कोशिका का शक्तिगृह कहा जाता है, कोशिका का पावर हाउस के नाम से जाना जाता है माइटोकॉन्ड्रिया को। और ध्यान रखेंगे सबसे इंपॉर्टेंट क्वेश्चन ये बन सकता है कि डीएनए जो होता है वो केंद्रक के अलावा माइटोकॉन्ड्रिया और हरित लवक में भी पाया जाता है, ठीक है। चलिए, तो ये सभी पॉइंट्स इंपॉर्टेंट था, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन ये बनता है कि कोशिका की क्रियात्मक गतिविधियां नियंत्रित होती है किसके द्वारा? तो कोशिका की जो क्रियात्मक गतिविधियां होती है वो नियंत्रित होती है किसके द्वारा? तो केंद्रक के द्वारा, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट वन है कि कोशिका में राइबोसोम की अनुपस्थिति में निम्न में से कौन सा कार्य संपादित नहीं होगा? राइबोसोम, ठीक है, कोशिका में अगर राइबोसोम की अनुपस्थिति हो तो वहां पे हम कह सकते हैं कि प्रोटीन संश्लेषण का कार्य जो होगा वो संपादित नहीं होगा, ऑप्शन सी होगा, टिक करेंगे, ठीक है। नेक्स्ट वन है कि यदि माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो बताइए कि कोशिका में कौन सा कार्य नहीं हो पाएगा। अगर माइटोकॉन्ड्रिया काम करना बंद कर दे तो कौन सा कार्य नहीं हो पाएगा, और वो हमारा है भोजन का ऑक्सीकरण, ठीक है, भोजन का ऑक्सीकरण नहीं हो पाएगा। नेक्स्ट वन बनता है कि पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण क्या कहलाता है? पादप कोशिकाओं का सबसे बाहरी आवरण जो है उसको हम लोग किस नाम से जानते हैं? उसको हम लोग कोशिका भित्ति के नाम से जानते हैं। I hope कि आपने काफ़ी अच्छे तरीके से पढ़ा होगा, तो इसमें कोई दिक्कत नहीं। आपको जस्ट मैंने ऊपर में बताया था कि ये कोशिकाओं को निश्चित आकार देने के लिए भी सहायक सहायक होते हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि ल्यूकोप्लास्ट, जिसको हिंदी में अवर्णी लवक कहते हैं, ल्यूकोप्लास्ट मुख्यतः पाए जाते हैं।
तो अवर्णी लवक यानी कि ल्यूकोप्लास्ट पाए जाते हैं किसमें? तो जड़ों की कोशिकाओं में, ऑप्शन ए सही होगा। चलिए यहाँ पे छोटा सा मैंने नोट भी लगा रखा, आप इसको पढ़िए कि यह रंगहीन लवक है और यह पौधों के उन भागों की कोशिकाओं में पाया जाता है जो सूर्य के प्रकाश से वंचित रहते हैं, जैसे कि जड़ों में। और अगर पूछ ले कि इनका कार्य क्या होता है, तो भोजन पदार्थ, भोज्य पदार्थों का संग्रह करने वाला एक लवक होता है। और कभी-कभी पूछा जाता है कि लवक जो है, इस लवक शब्द किसने दिया था, तो यहाँ पे कह सकते हैं कि हैकेल के द्वारा दिया गया था लवक शब्द। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि कौन सा अंगक प्रायः जंतु कोशिकाओं में उपस्थित नहीं होता है? जंतु कोशिकाओं में उपस्थित नहीं होता है। तो ध्यान रखिएगा जो लवक होता है वो जंतु कोशिकाओं में उपस्थित नहीं होता है। ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर है। हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि जो लवक होता है वो केवल पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं, जंतु कोशिकाओं में नहीं पाए जाते हैं। और यह तीन प्रकार के होते हैं, हरित लवक, अवर्णी लवक और वर्णी लवक, यानी कि क्लोरोप्लास्ट, ल्यूकोप्लास्ट और क्रोमोप्लास्ट, ये तीन होते हैं और ये सिर्फ और सिर्फ पादप कोशिकाओं में पाए जाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे? तो देखिए हम लोगों ने यहाँ पे करीब thirty two question, thirty three question यहाँ पे कवर किया, जो कि सिर्फ और सिर्फ आपका टॉपिक से था, ठीक है। अगर आपकी डिमांड रहेगी तो हम क्वेश्चंस को बढ़ा देंगे, इन सभी क्वेश्चंस को हटा देंगे, जैसा आप कहेंगे नीचे कमेंट कर दीजिएगा। देखिए अगर बात करें कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के सबसे अधिक समय तक अध्यक्ष कौन रहे, तो अबुल कलाम आज़ाद, ऑप्शन ए बिल्कुल सही आंसर होगा। नेक्स्ट वन क्या कह रहा है कि अठारहवीं शताब्दी के दौरान निम्नलिखित दार्शनिकों में से किसने इन प्रसिद्ध शब्दों को कहा कि मनुष्य स्वतंत्र पैदा होता है लेकिन वह हर जगह है जहां जंजीर में है। तो यहाँ पे सही आंसर क्या होगा? तो right answer will be option C, यानी कि जीन जैक रूसो ने कहा था, रूसो ने ये बात कही थी। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि सर्वोदय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? सर्वोदय योजना का प्रारूप किसके द्वारा तैयार किया गया था? Right answer will be option D, Jayaprakash Narayan. Next question है कि निम्न में से किस अर्थशास्त्री ने विकासशील देशों के लिए रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किया था? रोलिंग प्लान की अवधारणा का सर्वप्रथम समर्थन किसके द्वारा किया गया था? Gunnar Myrdal. Option B will be a right answer, Gunnar Myrdal, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है कि आर्थिक नियोजन विषय है, बताइए कि आर्थिक नियोजन जो विषय है वो किस सूची का, और ये बहुत ज़्यादा वीवीआई क्वेश्चन है, कई बार ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, तो बताइए। तो आर्थिक नियोजन जो समवर्ती सूची का विषय है, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है। तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा कि तृतीय पंचवर्षीय योजना का जो काल यहाँ पे आप देख रहे हैं वो गलत है, क्योंकि तृतीय पंचवर्षीय योजना इकसठ से छाछठ तक था, ये चीज़ ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए बाकी में कोई दिक्कत नहीं, याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन कि अनवरत योजना यानी कि रोलिंग प्लान किस अवधि के लिए बनाई गई थी? रोलिंग जो प्लान है वो किस अवधि के लिए बनाई गई थी?
तो सही आंसर यहाँ पे हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि 1978 से तिरासी के लिए बनाया गया था, लेकिन ये पूरी तरह से लागू नहीं रहा। 80 में इसको बंद कर दिया गया और उसके बाद छठी पंचवर्षीय योजना को स्टार्ट कर दिया गया था। अगला क्वेश्चन कि नायक समिति का संबंध किससे है? नायक समिति का संबंध किससे है? तो नायक समिति लघु उद्योगों से संबंधित है, ऑप्शन बी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई थी? संसदीय शासन प्रणाली जो है वो सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई थी? और ये ब्रिटेन में विकसित हुई थी, ध्यान रखेंगे। और भारत भी संसदीय शासन प्रणाली को ही अपनाया ब्रिटेन के संविधान से। नेक्स्ट क्वेश्चन की भारतीय संविधान के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा अनुच्छेद संसद के राज्य सूची के विषय में संबंध में, राज्य सूची के विषय के संबंध में विधि बनाने की शक्ति प्रदान करता है? कौन सा अनुच्छेद? तो राज्य सूची के संबंध में जो विधि बनाने का शक्ति प्रदान करता है वो अनुच्छेद दो सौ उनचास, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट आर्टिकल है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कि राज्यसभा का सभापति कौन होता है? राज्यसभा का सभापति कौन होता है? तो सही answer will be option B, यानी कि right answer will be option B, उपराष्ट्रपति। नेक्स्ट वन, सामान्यतः प्रधानमंत्री जो होते हैं बताइए क्या होते हैं? प्रधानमंत्री जो होते हैं सामान्यतः क्या होते हैं? लोकसभा के बहुमत दल के नेता होते हैं, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट वन की ऋणात्मक उत्प्रेरक यानी कि निगेटिव कैटलिस्ट वह है जो, ऋणात्मक उत्प्रेरक वह है जो, तो ऋणात्मक का मतलब कह सकते हैं कि यहाँ पे आप इस तरह से याद रख सकते हैं कम, यानी कि अभिक्रिया की वेग को कम कर देता है, ठीक है। और उसी तरह से अगर हम यहाँ पे बात करते हैं कि पॉजिटिव कैटलिस्ट, तो वो क्या करता है कि बढ़ा देता है, ठीक है। और आपको पता है कि उत्प्रेरक का कार्य क्या होता है कि किसी भी रासायनिक अभिक्रिया के दर को प्रभावित करना, यानी कि घटाना या फिर बढ़ाना, लेकिन वो किसी भी रासायनिक अभिक्रिया में खुद इन्वॉल्व नहीं होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की लाल तप्त कोक पर जल वाष्प प्रवाहित करने से कार्बन मोनोऑक्साइड एवं हाइड्रोजन गैस का मिश्रण होता है, जिसे हम लोग क्या कहते हैं? यानी कि कार्बन मोनोऑक्साइड और हाइड्रोजन जो गैस का मिश्रण होता है, हम इसको किस नाम से जानते हैं? तो इसको हम लोग जल गैस के नाम से जानते हैं। ऑप्शन हम बी को टिक करेंगे, ठीक है, जल गैस के नाम से जानते हैं। अगर हम बात करें कि सीओ और N2 जो होता है इसको किस नाम से जानते हैं, तो इसको जल्दी से नीचे कमेंट करके बताइएगा आप किस नाम से जानते हैं। ऑप्शंस में ही है, बताइएगा जल्दी से कमेंट करके किस कार्बन मोनोऑक्साइड प्लस नाइट्रोजन जो गैस होता है इसको हम लोग इसका मिश्रण किस नाम से जानते हैं। चलिए देखिए, जो मैंने क्वेश्चन आपसे पूछा था वही क्वेश्चन यहाँ पे दिया गया, तो उम्मीद करता हूँ कि आप लोगों ने राइट आंसर के नीचे कमेंट कर दिया होगा। जिन लोगों ने नहीं किया कोई बात नहीं, यहाँ पे आप देख सकते हैं कि कार्बन मोनोऑक्साइड और नाइट्रोजन के गैसीय मिश्रण को हम लोग किस नाम से जानते हैं, तो सही आंसर होगा ऑप्शन सी, प्रोड्यूसर गैस के नाम से जानते हैं। और देखिए ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, तो ध्यान में रखिएगा कि प्रोड्यूसर गैस इसे वायु अंगार गैस भी कहा जाता है, ठीक है, वायु अंगार गैस के नाम से किसे जाना जाता है प्रोड्यूसर गैस को। और ये कार्बन मोनोऑक्साइड के साथ साथ नाइट्रोजन गैस का मिश्रण होता है, जिसमें क्या होता है कि 30.7% कार्बन मोनोऑक्साइड जबकि पैंसठ पॉइंट तीन प्रतिशत जो होता है नाइट्रोजन होता है। तो इस चीज़ को ध्यान में रखिएगा, काफ़ी इंपॉर्टेंट यहाँ पे बन जाता है, ठीक है। चलिए देखिए अगला क्वेश्चन ये है कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है, तो बताइए कि निम्नलिखित में से कौन सुमेलित नहीं है।
तो गोबी मरुस्थल मंगोलिया बिल्कुल सही है, कलाहारी मरुस्थल बोत्सवाना सही है, अटकामा मरुस्थल उत्तरी चिली ये भी सही है। लेकिन गलत यहाँ पे है कि मोजेव जो मरुस्थल है ये मैक्सिको में नहीं, उत्तरी अमेरिका के कह सकते हैं कि दक्षिणी कैलिफोर्निया में, ठीक है, दक्षिणी कैलिफोर्निया यहाँ पे हमारा गलत हो जाता है, ऑप्शन डी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि जिब्राल्टर जो जल संधि है किन दो देशों को एक दूसरे से अलग करता है? जिब्राल्टर जल संधि, तो यहाँ पे सही आंसर होगा स्पेन और मोरक्को, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। तो यहाँ पे हमारा लूसेंट कंप्लीट हुआ। अब बात करते हैं करंट अफेयर्स की, तो पढ़ सकते हैं यहाँ पे कोलकाता के किस पुल का नाम सुभाष चंद्र बोस की 125वीं जयंती के उपलक्ष्य में जय हिंद पुल के रूप में रखा गया है। तो हाल ही में इसका नाम चेंज किया गया था, जोरहाट जो पुल है इसका नाम चेंज करके जय हिंद पुल रखा गया कोलकाता में, ठीक है, ऑप्शन डी करेक्ट होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की किस मंत्रालय ने साथी ऐप लॉन्च किया? बताइए किस मंत्रालय ने हाल ही में साथी ऐप लॉन्च किया? तो ये लॉन्च किया गया पर्यटन मंत्रालय के द्वारा, ऑप्शन ए को टिक करेंगे। और यहाँ पे छोटा सा पॉइंट्स पढ़ सकते हैं कि विश्व पर्यटन दिवस के अवसर पर पर्यटन मंत्रालय द्वारा आतिथ्य उद्योग के लिए मूल्यांकन, जागरूकता और प्रशिक्षण की व्यवस्था एप्लीकेशन लॉन्च किया है। यहाँ से एक क्वेश्चन मैं आपसे पूछता हूँ कि विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है, जल्दी से कमेंट कीजिए, विश्व पर्यटन दिवस कब मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन कि सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स, ठीक है, डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स किस शहर में स्थापित किया जाएगा? सेंटर फॉर डिसेबिलिटी स्पोर्ट्स किस शहर में स्थापित किया जाएगा? तो ये कह सकते हैं कि मध्य प्रदेश के ग्वालियर में स्थापित किया जाना है, सी को टिक करेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन की राज्य में हरियाली बनाए रखने और पर्यावरण संरक्षण के लिए किस राज्य सरकार ने आई रखवाली ऐप लॉन्च किया? आई रखवाली ऐप लॉन्च किसके द्वारा किया गया? तो यहाँ पे हमारा सही आंसर क्या होगा? पंजाब के सरकार के द्वारा, ऑप्शन बी को टिक करेंगे। हम यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि पंजाब सरकार ने राज्य में हरियाली बनाए रखने के लिए और पंजाब में पर्यावरण संरक्षण के लिए आई रखवाली ऐप लॉन्च किया है। नेक्स्ट वन की संविधान के मूल ढांचे का सिद्धांत दिलाने वाले संत केशवानंद भारती का हाल ही में कितने वर्ष की उम्र में निधन हो गया? तो ये क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो सकता है, तो ध्यान में रखिएगा। तो केशवानंद भारती का हाल ही में निधन हो गया 79 वर्ष की उम्र में, ऑप्शन बी सही आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बांग्लादेश और भारत के किस राज्य के बीच हाल ही में एक नए जलमार्ग को औपचारिक रूप से संचालन में लाया गया? तो औपचारिक रूप से हाल ही में एक नए जलमार्ग को संचालन में लाया गया भारत का त्रिपुरा के साथ, ठीक है, सॉरी बांग्लादेश का त्रिपुरा के साथ। तो यहाँ पे हम पढ़ सकते हैं कि भारत के त्रिपुरा और बांग्लादेश के बीच तिरानवे किलोमीटर लंबे सोनामुरा और दाऊकांडी इनलैंड जलमार्ग की औपचारिक शुरुआत हो गई है। त्रिपुरा की राजधानी से 55 किलोमीटर पश्चिम में स्थित सोनामुरा में अस्थायी तैरती जट्टी बनाई गई है, ठीक है, तो ये ध्यान रखिएगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन क्या बनता है कि प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी ने हाल ही में किस शहर में वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के द्वारा पत्रिका गेट का उद्घाटन किया? तो हाल ही में पत्रिका गेट का उद्घाटन किया गया जयपुर में, ऑप्शन सी को टिक करेंगे। और आपको पता है कि मैंने आपको आज की वीडियो में बताया था कि जयपुर को वर्ल्ड हेरिटेज सिटी के रूप में भी घोषित किया गया यूनेस्को के द्वारा। हाल ही में शोधकर्ताओं ने गोवा के नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य में किस जीव की एक नई प्रजाति वैभव प्रोटानीला, ठीक है, वैभव प्रोटानीला की खोज की गई है। तो सबसे पहला क्वेश्चन तो आपको ये याद रखना है कि हाल ही में चर्चा में रहा नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य किस राज्य में है, तो ये गोवा में पड़ता है, याद रखेंगे। पहला क्वेश्चन बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। और ये क्यों चर्चा में रहा, तो यहाँ पे एक नई प्रजाति खोजी गई है चींटी की, जिसका नाम क्या रखा गया, वैभव प्रोटानीला, ठीक है, प्रोटानीला। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं, सॉरी, हाल ही में शोधकर्ताओं ने गोवा के नेत्रावली वन्यजीव अभ्यारण्य में लगभग 2.5 एम एम लंबी चींटी की एक नई प्रजाति वैभव प्रोटानीला की खोज की गई है, ठीक है। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस संगठन संस्था ने five star village scheme launch की है? फाइव स्टार विलेज स्कीम हाल ही में किसके द्वारा लॉन्च की गई है? तो ये लॉन्च किया गया है भारतीय डाक विभाग के द्वारा, ए को टिक करेंगे, ठीक है। डाक विभाग के द्वारा हम यहाँ पे पढ़ भी सकते हैं कि भारतीय डाक विभाग ने देश के ग्रामीण क्षेत्रों के लिए फाइव स्टार गांव स्कीम शुरू की है। इस स्कीम के जरिए गांव तक नहीं पहुंचने वाली योजनाओं को पहुंचाया जाएगा, ठीक है। चलिए लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या है कि हाल ही में पथारूघाट किसान विद्रोह के शहीदों को श्रद्धांजलि अर्पित की गई, इस घटना को किस राज्य की जलियांवाला बाग घटना कहलाती है? ये क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है नॉलेज के लिए भी और एग्जाम्स के लिए भी, तो ध्यान रखेंगे। पथारूघाट किसान विद्रोह, जिनको हाल ही में शहीदों को श्रद्धांजलि दी गई, और ये सही आंसर यहाँ पे होगा ऑप्शन डी, यानी कि असम, ठीक है, असम का जलियांवाला बाग हत्याकांड के रूप में जाना जाता है। तो यहाँ पे हम लोगों ने सिक्सटी एम सी क्यू कवर किया और मुझे वो यकीन है कि आप लोगों को ये वीडियो ज़रूर अच्छी लगी होगी। क्यूज का क्वेश्चन यहाँ पे, क्यूज का क्वेश्चन राइट आंसर नीचे जल्दी से कमेंट कर दीजिए। वीडियो कैसी लगी नीचे कमेंट करके जरूर बताएं, और आज का हमारा ये वीडियो किस तरह से आपके लिए हेल्पफुल रहा ज़रूर कमेंट करके बताएं। और साथ ही साथ जो मैंने लाइक का टारगेट रखा सात सौ लाइक्स का, यार जल्दी से कंप्लीट कर देना ताकि मुझे अच्छा लगे, ठीक है। चैनल को सब्सक्राइब करके रखिए, नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखिए, और जो भी आपकी राय हो नीचे कमेंट करके बता दीजिएगा। हम मिलते हैं किसी और वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ। Thanks for watching, keep watching, keep learning, have a good day.